तो बेसिकली आपके पास दो क्वेश्चंस है। पिछले 24 घंटों में दो चीजें हुई होंगी, अभी आपको गेस करना है कि कौन सा ट्रू है। नंबर वन, एईडब्ल्यू फैंस ने अपने सर फोड़े होंगे दीवार पे, या नंबर टू, मैंने अपना सर फोड़ा होगा दीवार पे। तो guess my champions of the world, मैं हूं 3dxchetan एंड ठीक है यार, उस क्वेश्चन का मैं ही आंसर दे देता हूँ। The answer is both. <laughs> All Elite Wrestling वालों का भी बताता हूँ, लेकिन अपना भी बताता हूँ। अपना कैसा हुआ, पिछली जो अनपॉपुलर ओपिनियन वाली वीडियो थी उसमें एज यूजुअल लाइक मैंने पता है मेरे को, मैंने पिछली बार भी कभी किया होगा ये वाला, मेरे को याद है, मैंने फिर से यूनिवर्सल टाइटल को वर्ल्ड चैंपियनशिप में काउंट नहीं किया। <laughs> और एक्चुअली में Brock Lesnar was 10 time champion and you know कि आपने कितनी बड़ी गलती करी है कि एक तो बंदा होता है जो हिंदी में, यानी कि प्योर हिंदी लेटर्स में आपको लिख के बताए कि ब्रॉक एडवर्ड लेसनर ने 10 बार यह चैंपियनशिप जीत रखी है, तो फिर आपको पता चल जाता है कि भाई आपने बहुत बड़ी गलती कर दी है, तो इसीलिए सॉरी फॉर that. बट देखो मैं क्या ही करूं यार, यूनिवर्सल चैंपियनशिप तो मुझे लगता है कि ब्रॉक लेसनर भी भूल गए होंगे शायद अपना टाइटल रेंज जो था उनका, तो ठीक है हाँ, उसको लेकर मैंने अपना सर फोड़ा। और दूसरा है ऑल एलीट wrestling फैंस की तरफ से, जो कि वो भी ब्रॉक लेसनर से रिलेटेड है, क्योंकि आज की जो रॉ की शुरुआत हुई थी, also by the way Raw जो है अभी पूरी खत्म नहीं हुई है, जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 8:30 बज रहे हैं, Becky Lynch and Bianca Belair का प्रोमो सेगमेंट चल रहा है एंड मेरा फिर ऑफिस होता है तो इसीलिए मैं यहीं तक बना रहा हूँ। उसके बाद अगर कुछ स्पेशल हुआ जो कि मेरे को लगता है कि मुश्किल है तो वो दूसरी वीडियो में कवर हो जाएगा। अभी के लिए तो क्या है, ब्रॉक लेसनर से शो की शुरुआत करी एंड I am like भाई जब शो की शुरुआत ही ब्रॉक लेसनर से हो ही गई है तो फिर मेन इवेंट तक रुकने का फायदा है नहीं। ब्रॉक लेसनर एक ऐसा स्वेटर पहन के आए थे, लाइक ऐसे टाइप के स्वेटर ना मेरे को बचपन में पहनने में बड़ी शर्म आती थी, और आज ब्रॉक लेसनर को देख के लग रहा है कि यार मैं पागल था। <laughs> पर शायद ब्रॉक लेसनर को फिर समझ में आ गया था, इसीलिए तुरंत उन्होंने उतार भी दिया। And Brock Lesnar was looking happy and मेरे को लगता है कि लाइक अगर ब्रॉक लेसनर हर रॉ में आ रहे हैं ना, तो आप wwe चैंपियनशिप नहीं बल्कि आप यूनिवर्सल चैंपियनशिप भी रख लो, यूएस टाइटल भी रख लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी हुआ क्या, एईडब्ल्यू फैंस ने कैसे अपने सर फोड़े, वो तो लाइक वो तो ट्विटर पे फुल अपना मिसाइलें छोड़ रहे थे कि अरे भैया ये तो wwe बर्बाद हो जानी चाहिए, ब्रॉक लेसनर को ऐसे कैसे चैंपियनशिप मिल गई। दे वर एक्सपेक्टिंग कि हाँ कुछ बेकार रिएक्शन मिलेगा, बट जैसे ब्रॉक लेसनर आए पीपल वेंट क्रेजी, मतलब ऐसा लगता है वोल्केनो फट गया हो। तो उन, उनको देखकर भी लग रहा होगा कि यार हम ट्विटर पे इतना करते हैं तो उसको कुछ फायदा दिखता क्यों नहीं है टीवी पे, टीवी पर तो वो सेम रिएक्शन मिल रहा है ब्रॉक लेसनर को। तो यस, वहां पर एईडब्ल्यू फैंस के बेचारों की मेहनत बर्बाद हो गई। एंड मेरे को ये भी चीज अच्छी लगी कि पॉल हेमन ने इंटरप्ट किया ब्रॉक लेसनर को, और आ, मतलब सही है, पॉल हेमन के अंदर जो हिम्मत आई है रोमन रेंस के साथ अलाइन होने के बाद कि वो ब्रॉक लेसनर के साथ फेस ऑफ कर रहे हैं, हाँ थोड़ा दूर से कर रहे हैं बट फिर भी यार इतनी हिम्मत भी दाद देनी पड़ेगी। एंड ब्रॉक लेसनर ने जो बताया था पैट मैकेफी के शो में कि किस तरह से उन लोगों के बीच रहने में एंग्जाइटी होती है, मेरे को लगता है कभी कभी वो दिखता भी है उनके प्रोमोज में, but but still he is trying and he is trying to entertain at least. मतलब मेरे को लगता है कि बहुत चीजें वो करते हैं जो कि अनस्क्रिप्टेड होता है। आज भी मेरे को लगता है कि बहुत उन्होंने एक्शंस ऐसे किए होंगे जो कि अनस्क्रिप्टेड थे। एंड अभी द बेस्ट पार्ट इज कि अभी कोई पेपर व्यू नहीं है ना रेसलमेनिया से पहले, तो अभी ये मेडिसन स्क्वायर गार्डन के लाइव इवेंट को इतना हाइप कर रहे हैं कि पॉल हेमन ने कहा कि देखो ब्रॉक लेसनर तुम जाओगे तो लड़ने, लेकिन चैंपियनशिप के साथ हो सकता है ना जा पाओ। एंड I am like भाई हमें पागल समझ रखा है क्या, मतलब समर स्लैम ये सब day one Royal Rumble Elimination Chamber ये सब हमने Brock Lesnar versus Roman Reigns के चैंपियन वर्सेस चैंपियन के लिए किया और अब आप कह रहे हो कि नहीं जा पाएंगे, वो भी लाइव इवेंट की वजह से। अब तो भूल जाओ, मतलब एक टाइम को तो लग रहा था कि हाँ चलो क्या पता लाइव इवेंट में कुछ हो जाए, नहीं होने वाला। जब पेपर व्यू में कुछ नहीं हुआ तो क्या लाइव इवेंट में रिस्क लेंगे? अजी घंटा, वो भी ब्रॉक लेसनर और रोमन रेंस पे, ना ना ना, ऐसा भूल जाओ। और किसके साथ मैच होगा ये अभी तक बताया नहीं है, क्योंकि अपेरेंटली शायद से पॉल हेमन ही है वो जो चूज करेंगे ब्रॉक लेसनर का अपोनेंट, जैसा कि उन्होंने आज वादा किया है, अगर बॉबी लैशली ठीक नहीं हुए तो। तो ऑफकोर्स मेरे को पता है कि like Roman Reigns versus Lesnar ही होगा, विच इज गुड, बट ये जबरदस्ती का एमएसजी को हाइप मत करो, चुपचाप रेसलमेनिया को हाइप करो, किसी को फर्क नहीं पड़ता एमएसजी से। इतना ही था तो मेडिसन स्क्वायर गार्डन में रख देते रेसलमेनिया। हाँ यार, टैग टीम मैचेस देखने को मिले थे, जैसे कि Street Profits and Otis and Gable, जिसमें ओटिस एंड गेबल ने मैच जीता था। Thank you भाई, वो जिस तरह से thank you बोलता है ना भाई, मेरे को तो बहुत पसंद आ गया। एंड then एक और मैच आया टैग टीम, टैग टीम के लिए, टैग टीम चैंपियनशिप तो नहीं बोला था ना मैंने पहले, अगर बोला होगा तो सॉरी, बट हाँ, Roode and Ziggler versus Tommaso Ciampa and Finn Balor. Oh my God, Finn Balor is back and that is with Tommaso Ciampa. क्या हो रहा है, मतलब मेरे को तो अच्छा लगा देखकर चियांपा एंड फिन बैलर को एक साथ। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या टैलेंट है, मतलब चारों के चारों सुपरस्टार एक ही रिंग में अगर आपको देखने को मिले तो you should be blessed. And Finn Balor को भी लाइक पुश मिलता हुआ देखकर अच्छा लग रहा होगा लोगों को, क्योंकि काफी टाइम से लोग बोल रहे थे कि अरे फिन बैलर को दिखाओ। इतना दिखाया कि जब डेमियन प्रीस्ट का मैच हुआ, उस मैच के बाद जब उन्होंने चैलेंज किया कि भैया कौन लेना चाहेगा मेरी चैंपियनशिप, तो फिन बैलर आए। मतलब देखो यार, एक तो होता है पुश देना और एक होता है कि प्रसन्न करके पुश दे के प्रसाद देना, वो किया है आज। फिन बैलर के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी थी कि भैया एक ही रॉ में फिन बैलर दो दो जगह लड़ते लड़ते क्या मतलब दो दो सेगमेंट में घुसते दिखाई दिए कि एक तो ऐसा लग रहा है कि हाँ चियांपा के साथ क्या पता टैग टीम चैंपियनशिप के लिए जाए, और एक तरफ ऐसा लग रहा है कि वो यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए भी जाएंगे। तो either ways I think fans are happy. Balor versus Priest amazing, Balor and Ciampa versus tag team champions amazing, but tag team championship but tag team championship के लिए दिक्कत ये है कि उस उसके लिए क्या बोलते हैं हमारे Seth Rollins and Kevin Owens भी तैयार है। बट अगेन जिस तरह से केविन ओवेंस टेक्सास की बुराई कर रहे हैं ना, मेरे को पता है कि ये टैग टीम चैंपियनशिप के लिए नहीं होगा। केविन ओवेंस अल्टीमेटली ऑस्टिन या फिर टेकर के साथ कन्फ्रंटेशन इसी में ही होगा, मतलब जिसका टेक्सास से बहुत ही ज्यादा गहरा रिश्ता है ना, उसके साथ ही उनका कुछ देखने को मिलेगा। बट हाँ, जिस तरह से आज रैप होके आए थे सेथ रॉलिंस, वो देखकर भी अच्छा लगा। मतलब जैसे मिठाई के डब्बे नहीं होते दिवाली में रैप होके आते, बिल्कुल वैसे ही सेथ रॉलिंस आज होके आए थे। एंड the miz का सेगमेंट देखने को मिला। ऑफ कोर्स हमें आज पता चलने वाला था कि कौन होगा उनका पार्टनर। ओ भाई सब, और जो उन्होंने कहा, मतलब मेरे को लगता है कि wwe वो आ, क्या बोलते हैं टेस्ट कर रही है कि अगर हम कोडी रोड्स को बुलाएंगे तो कैसा रिएक्शन आएगा, क्योंकि आज जिस तरह से उन्होंने बताया कि मेरा पार्टनर वो है जो wrestling फैमिली से बिलोंग करता है, कौन? कोडी रोड्स, क्योंकि उन भी उसी के रूमर्स चल रहे हैं ना, तो कोडी रोड्स की फैमिली wrestling फैमिली थी और उसके थीम थीम सॉन्ग में ही बोला जाता है ये चीज़। एंड then उन्होंने ये भी कहा कि वो बंदा डैशिंग है। और जैसे ही उन्होंने डैशिंग बोला तो लोगों के दिमाग में खिड़की खुल गई कि अरे भाई सब कहीं कोडी रोड्स तो नहीं है। बट मेरे को लगता है कि ऐसा उतना रिएक्शन नहीं मिला उस पर जो कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि डैशिंग बोलने पर मिल जाएगा। तो हो सकता है कि शायद wwe उदास हो गई होगी कि अरे कोडी रोड्स को हमने फालतू में इतने महंगे में साइन कर लिया तो रिएक्शन ही नहीं मिला। तो हाँ, जो बंदा आया वो था Logan Paul. बेसिकली अभी Logan Paul and the Miz versus Mysterios के बीच रेसलमेनिया में मैच देखने को मिलेगा। एंड मैं सोच रहा था कि Bad Bunny देखने को मिलेंगे सेलिब्रिटी, हमें तो Logan Paul देखने को मिल गया। अभी मेरे को पता नहीं कि Logan Paul की फैन फॉलोइंग कैसी है यूट्यूब पर, मतलब मेरे को पता है कि काफी ज्यादा फॉलोअर्स है, बट किस टाइप की फॉलोइंग है वो भी तो है, कहीं पता चले सारे बच्चे हैं तो फिर उससे क्या ही फर्क पड़ता है। पर हाँ ये है कि the Miz ने कैसे कनेक्शंस बना लिए थे ना, मेरे को याद है कि the Miz you know podcast पे भी गए थे Logan Paul के, तो अल्टीमेटली पे ऑफ हो रहा है the Miz के लिए। एंड जिस तरह से स्कल क्रशिंग फिनाले मारा था ना Logan Paul ने, भाई काफी कुछ सीखने की जरूरत है। और मेरे को तो सही में लगा कि डोमिनिक मिस्टीरियो का मुंह सही में कहीं फूट तो नहीं गया। Veer Mahaan of course is still coming to Raw, don't know when. And most importantly 24/7 championship के लिए बात कर लेते हैं। रेजी एंड डाना ब्रुक के बीच जो भी हुआ अमेजिंग, मतलब डॉल्फ जिगलर तो उदास ही हो गए होंगे। अब आप कहोगे डॉल्फ जिगलर, अबे क्योंकि डॉल्फ जिगलर ने डाना ब्रुक को भी डेट किया। हाँ यार क्या करे भाई उस, मतलब Dolph Ziggler is the Spiderman, वो हर जगह अपने जाल छोड़ता जा रहा है। <laughs> और फिर उसके बाद हमने देखा किस तरह से अकीरा टोजावा एंड टमीना, <laughs> वो सबसे बेस्ट पार्ट लगा, बेचारा टोजावा किस करने की कोशिश कर रहा था लेकिन <laughs> क्या यार हद है। एंटरटेनिंग तो था, मतलब आज का 24/7 टाइटल का सेगमेंट एंटरटेनिंग तो था। So anyway that's it for this video. मेरे को पता है कि लाइक इतना ही मैंने देखा हुआ है। बैकी एंड बियांका का सेगमेंट चल रहा था जिसमें बियांका ट्राई कर रही थी अपने रोने को कंट्रोल करने की, बहुत ट्राई किया एंड I think control कर भी लिया है। So yeah that is it for this video. Comments में लिखकर बताना अपने थॉट्स ऑन raw, क्योंकि अगर मेरी बात करूँ तो मेरे को लगता है कि आज की raw काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। मतलब मेरे को एक भी सेगमेंट ऐसा नहीं लगा जो कि मेरे को लगा कि अरे क्यों हो रहा है, except for the Rhea Ripley and Nikki ASH का match. I am not that interested in that match. Comments में लिखकर बताओ, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और सो edge भी तो आने वाले हैं raw में। अरे यार मैंने पहले ही बोल दिया कि कुछ नहीं होगा, अब कहीं edge वर्सेस एजे ना अनाउंस होता दिख जाए और फिर कमेंट में आएगा अबे भाई तूने edge वर्सेस एजे भूल गया, भाई मैं भूला नहीं हूँ प्लीज। सो यार कमेंट्स में लिखकर बताओ। आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।